हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बताने वाला हूँ torispherical dishend और टू रेशियो वन dishend का लेआउट कैसे मारते हैं। मतलब लेआउट इसलिए मारते हैं क्योंकि उसका जो है टेम्पलेट बनाया जा सके और dish को जो है चेक कराया जा सके। तो आज की वीडियो में यही जानेंगे और जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को like, comment, share और subscribe ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले जो है मैं torispherical dishend का लेआउट मारना सिखाता हूँ आपको। और जैसा कि हम लोग मान लेते हैं dishend का जो आईडी है वो पाँच हज़ार एम एम है, यानी कि पाँच मीटर है, और नकल रेडियस उसका पाँच सौ एम एम है, क्राउन रेडियस उसका चार हज़ार पाँच सौ एम एम है, यानी कि साढ़े चार मीटर है, और जो स्ट्रेट फेस है वो पचास एम एम है। तो ये हमने माना और भी चलिए दिखाते हैं आपको लेआउट उसका कैसे मारते हैं। तो सबसे पहले जो है आपको dish का जो आईडी है वो पाँच मीटर है, तो आपको ऐसा एक सीधा लाइन मारना है पाँच मीटर का। उसके बाद दोस्तों ये जो आपने पाँच मीटर का लाइन मारा है, उस पाँच मीटर के लाइन के मतलब इंड से जो है पाँच सौ एम एम अंदर तक, पाँच सौ एम अंदर के साइड में जो है पॉइंट मारिए। और पॉइंट मारने के बाद आप इस तरह से जो है उसे राइट एंगल में पाँच सौ एम ऊपर तक भी लाइन खींच सकते हैं। फिर इसको जो है दोस्तों डिवाइडर की सहायता से जो है पाँच सौ एम का रेडियस घुमा दीजिए, जैसे कि यहाँ कॉर्नर से लेके ये जो लाइन आपने मारा है वहाँ तक इसे मैच कर दीजिए। और इसी रेडियस को जो है नकल रेडियस बोलते हैं। उसके बाद जो आपने पहले जो है पाँच मीटर का जो लाइन आपने खींचा था, जिसका आईडी जो पाँच मीटर है, तो जो स्टार्टिंग में आपने जो पाँच मीटर का लाइन खींचा है उसका जो है आपको सेंटर भी निकालना पड़ेगा। तो उसका जो है इस तरह से सेंटर भी निकाल लीजिए। और उसके बाद जो आपने ये रेडियस मारा है, इस पॉइंट से पकड़ के जो इसका सी आर है, जो चार मीटर पाँच सौ एम एम था, यहाँ से पकड़ के जो है आपको कट करना है। उसके बाद डिवाइडर की सहायता से जहाँ पे आपका सेंटर लाइन पे कट होता है, वहीं पे जो है डिवाइडर की सहायता से चार मीटर पाँच सौ का कंपास बानिए, डिवाइडर बानिए और उसको जो है इस तरह से ये दोनों पॉइंट को मैच कर दीजिए। उसके बाद जो है लास्ट में जो आपने एस एफ दिखा था, S F fifty M M पचास एम एम, उसको भी जो है इधर से नीचे से लाइन मार के एक सीधा लाइन पचास एम एम का मैच कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका torispherical dishend का लेआउट। जैसे कि आप देखते हैं इसको सी आर बोलते हैं और ये रहा के आर, और जो नीचे पचास एम का एस एफ है इसको स्ट्रेट फेस बोलते हैं। और अब हम समझेंगे कि two ratio one deep descent का जो है लेआउट कैसे मारते हैं। तो चलिए इसके बारे में बताता हूँ आपको। तो इसका जो है मान लीजिए आप कि dishend का आईडी जो है वो 500 सौ एम एम है और टू रेशियो वन टाइप का dishend है और इसका एस एफ जो है वो पचास एम है। तो सबसे पहले आपको जो है पाँच सौ एम का इस तरह से जो है सेंटर लाइन मारना है। इस तरह से आपको पाँच सौ एम का सेंटर लाइन मारना है। तो इसका सेंटर लाइन मारने के बाद दोस्तों सेंटर से जो है एक सौ पच्चीस एम नीचे और एक सौ पच्चीस एम ऊपर मार के जो है बॉक्स बना दे।
बॉक्स टाइप का लाइन मार दें, मतलब रेक्टेंगुलर मतलब बॉक्स बना दें। और ये 125 कहाँ से आया ये मैं आपको बता दूं, तो ये dish का हाइट होता है। इसमें जो टू रेशियो वन dishend होता है उसका आईडी डिवाइड बाई फोर करेंगे, जितना आएगा वही dish का हाइट होता है। तो यहाँ पे देखिए 500 डिवाइड बाई फोर करेंगे आप तो 125 एम आएगा, यानी कि 125 एम dish का हाइट है। तो आपको सेंटर लाइन से दोनों साइड मारना है, 125 एम नीचे और 125 एम ऊपर। उसके बाद दोस्तों आपने सेंटर लाइन से जो ऊपर का साइड मारा है उसी ऊपर साइड में बॉक्स बनाना है, नीचे साइड में जो है सिर्फ पॉइंट मार के रखना है। और यहाँ पे जैसा मैंने दिखाया है साइड, जो साइड वाला इसका एरिया है उसमें जो है बराबर बराबर पांच भाग में बांट दें उसको, यानी कि एक दो तीन इस तरह से जो है पांच भाग में बराबर बराबर बांट दें और उसको इस तरह से ये पॉइंट पे मिला दें दोनों साइड में। और दोनों साइड मिलाने के बाद जो है जो नीचे आपका लाइन है उधर उसको भी जो है पांच भाग में बराबर बराबर बांटें। और उसको जो नीचे साइड आपने 125 पॉइंट मारा है उस वहाँ से ले के आपको हर एक लाइन पे जो है मिलाते जाना है। और मिलाने के बाद जो है देखिए दोस्तों मिलाना कैसे आपको, ये जो आपने नीचे वाले रेड वाले लाइन पे जो डिवाइड किया है वहाँ 125 के पॉइंट से पकड़ के, रेड वाले पॉइंट से पकड़ के हर एक लाइन पे यहाँ पे जैसे मैंने राउंड राउंड किया है वहाँ पे पॉइंट आपको मारना ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा फुल पॉइंट मारें। तो इस तरह से मारने के बाद आपको इसको जो है स्केल के सहायता से इस तरह से मैच कर देना है। ये मैच करने के बाद इसका रेडियस बनता है टू रेशियो वन टाइप के dishend का। उसके बाद आपको एस एफ मारना है तो इस तरह से जो है नीचे भी थोड़ा सा पचास एम बढ़ा के जो है उसको मैच कर लें और उसके बाद उसका फुल टेम्पलेट बना लें। तो इस तरह से दोस्तों होता है torispherical dishend का लेआउट और टू रेशियो वन dishend का लेआउट। और उम्मीद करूंगा जानकारी अच्छी लगी होगी। बाकी जानकारी थोड़ी बहुत अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और चैनल पर नए हैं तो subscribe ज़रूर करें। तो मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, राम राम।